बैंकिंग सेक्टर की सेहत को लेकर अब कहा है कि बैंकिंग सेक्टर अभी भी लचीला और स्थिर बना हुआ है और उसकी बैंकिंग सेक्टर पर पूरी नजर बनी हुई है इस खबर पर विस्तार से जानकारी हमारे सयोगी अंकुर मिश्रा दे रहे हैं यहां पर Reserve Bank of India ने एक statement जारी किया है आपने देखा होगा कि Adani Group companies के वज़े से बहुत सारे speculation, बहुत सारे news reports जा रहे हैं थो तो यहां पर Reserve Bank of India ने clarify किया है कि जो Indian banking system है उसकी health strong बनी हुई है साथ ही साथ जितने भी parameters होते हैं चाहे हो liquidity ratio हो, चाहे हो capital ratio हो सारे banking के system में जो parameters है, वहां पर banking health strong है और साथ ही साथ यह भी mention किया है कि कोई भी तरीके का जो default होता है पांच प्रोर से उपर का, वो system में RBA के आ जाता है तो ऐसी कोई चिंता की बात नहीं है और साथ ही साथ सभी bank को ने जो large exposure framework है उसकी limit के अंदर ही सारे loan लिये है, in fact, State Bank of India, Punjab National Bank, Bank of Bologda ने on records आकर बोला है कि उनके जो भी exposure है, डानी प्रूप के वो RBA के large exposure framework की limit से काफी कम है